हेलो दोस्तों, welcome to jector academy. दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग साइंस के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे, इसलिए आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर के अंत जरूर देखिए। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन है, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम है? तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम है। दूसरा क्वेश्चन है, प्रकाश के परावर्तन के नियम अनुसार, तो प्रकाश के परावर्तन के नियम अनुसार आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, तो समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी और सीधा होता है। चलिए अब हम तीसरा प्रश्न को देखेंगे, सॉरी चौथा प्रश्न को देखेंगे। यहाँ पर देखिए चौथा प्रश्न है, आधुनिक क्वांटम सिद्धांत के आधार पर प्रकाश को कण तथा तरंग दोनों माना गया है। पांचवा प्रश्न है, समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है, तो समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या अनंत होती है। छठा प्रश्न, परावर्तन के लिए विचलन कोण का मान होता है, परावर्तन के लिए विचलन कोण का मान हो जा हो जाएगा 180 डिग्री माइनस टू गुना आपतन कोण। सातवां प्रश्न देखेंगे कि यदि प्रकाश का आपतन कोण 90 डिग्री हो तो प्रकाश के परावर्तन कोण के लिए विचलन कोण कितना होगा? तो विचलन कोण जीरो डिग्री हो जाए, क्योंकि विचलन कोण का सूत्र होता है 180 माइनस दो गुना आ, क्या कहते हैं कोण आई, ठीक है। तो ये हो जाएगा 180 गुना सॉरी माइनस दो गुना कोण आई। तो कोण आई यहाँ पे देखिए आपतन कोण कितना दिया हुआ है नब्बे, तो ये हो जाएगा कितना नब्बे, तो ये हो जाएगा 180 माइनस नब्बे दूना 180, तो 180 में से 180 घट जाएगा तो ये जीरो डिग्री, ठीक है। चलिए सात नंबर आठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, किसी दर्पण की फोकस दूरी की वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, ठीक है। किसी दर्पण की फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। नौ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सोलर कुकर में कौन सा दर्पण उपयोग होता है? तो सोलर कुकर में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। दस नंबर क्वेश्चन है, हजामत बनाने के लिए कौन सा दर्पण उपयोग होता है? तो हजामत में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। हजामत यानी दाढ़ी बनाने में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, किस दर्पण का दृष्टि क्षेत्र बड़ा होता है? तो उत्तल दर्पण का दृष्टि क्षेत्र बड़ा होता है। बारह नंबर क्वेश्चन है, प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को आवर्धन कहते हैं। प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को आवर्धन कहते हैं। तेरह नंबर, गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या चालीस सेंटीमीटर हो तो उसकी फोकस दूरी कितना होती है? तो उसका फोकस दूरी बीस सेंटीमीटर होती है, ठीक है। इसका एक फॉर्मूला होता है एफ बराबर, ठीक है, एफ बराबर होता है आर बटा टू होता है। तो यहाँ पे देखिए आर कितना है, ये दिया हुआ चालीस बटा टू, तो चालीस में दो से भाग देंगे तो ये बीस सेंटीमीटर इसका फोकस दूरी हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, उत्तल दर्पण में किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? तो उत्तल दर्पण में हमेशा आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, दर्पण की चौड़ाई को क्या कहते हैं? तो दर्पण की चौड़ाई को दर्पण का द्वारक कहा जाता है। सोलह नंबर क्वेश्चन है, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है। तो मोटर गाड़ी के चालक के सामने उत्तल दर्पण लगा रहता है, क्योंकि इसमें किसी भी वस्तु का बहुत छोटा प्रतिबिंब बनता है, इसीलिए दूर की वस्तुओं को आसानी से देखा जा सकता है किधर से कितना गाड़ी आ रहा है। ठीक है, चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है, प्रधान अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश की किरणें अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष से जिस बिंदु से गुजरती है उस बिंदु को फोकस कहते हैं। क्या कहते हैं? फोकस कहते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन है, सूर्य से आने वाला प्रकाश पुंज कैसा होता है? तो सूर्य से आने वाला प्रकाश पुंज समांतर प्रकाश पुंज होता है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? तो वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति उल्टा होता है। बीस नंबर क्वेश्चन, सिनेमा के पर्दे पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? तो सिनेमा के पर, पर्दे पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। सिनेमा के पर्दे पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, रियल इमेज बनता है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, किसी धातु को अवतल दर्पण के सामने कहाँ पर रखे कि प्रतिबिंब और वस्तु का आकार समान हो? तो वक्रता केंद्र पर रखेंगे तो जितना बड़ा वस्तु रहेगा उतना ही बड़ा प्रतिबिंब भी बनेगा। बाईस नंबर क्वेश्चन, प्रकाश के किस रंग के लिए तरंगदैर्ध्य अधिकतम होती है? तो लाल रंग के लिए तरंगदैर्ध्य अधिकतम होती है। प्रकाश के लाल रंग के लिए तरंगदैर्ध्य सबसे अधिकतम होता है। तेईस नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश के किस रंग के लिए तरंगदैर्ध्य न्यूनतम होती है? तो बैंगनी रंग के लिए प्रकाश का तरंगदैर्ध्य क्या होता है? न्यूनतम होता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, निर्वात में प्रकाश का वेग होता है, ठीक है, या प्रकाश का वेग बोले या प्रकाश का चाल बोले, तो निर्वात में प्रकाश का वेग तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड होता है। निर्वात में प्रकाश का वेग तीन गुना दस पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड होता है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, श्वेत रंग कितने रंगों के मेल से बना होता है? तो ये सात रंगों के मेल से बना होता है, ठीक है। इसको आप लोग ऐसे याद कर सकते हैं, इसका एक याद करने का तरीका है बैनी आह, पीनाला पीनाला, ठीक है। तो बै से बैगनी, उसके बाद नी से नीला, आ से आसमानी, ह से हरा, पी से पीला, ना से नारंगी, ला से लाल, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ठीक है। ये इन सातों कलर को ऐसे आप लोग याद कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में बाकी क्वेश्चन को देखेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।